हलो स्टूदेंट्स, वेलकम टू मैं रुपारी वर्मा आज चो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है आपकी कक्षा पांचवी का तृतिय अध्याए खिलोने वाला ये एक कविता है, इस कविता को लिखा है सुभद्रा कुमारी चौहान जी आप जैसे जैसे बड़ी बड़ी क्लासे में बढ़ रहे हो ना, तो क्या होता है कि हर चैप्टर के साथ नेम जरूर होता है तो वो नेम का याद रखना बहुत जरूरी होता है तो जब से ये कविता हम पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल ये ध्यान रखिए कि ये कविता लिखी किसने है ये आपको याद रखना है क्योंकि ये question आ सकता है कि ये कविता किसने लिखी है आप क्या बताएंगे सुब्यद्रा कुमारी चौहान में आचा अब इसी के साथ आपको एक छोटी सी नॉलेज हमार देते हैं कि यह जो हमारा पाथ है यह हिंदी साहित के काव यह खंडे से लिया गया है अब यह सब क्या होता है हिंदी साहित मतलब हमारा हिंदी लिट्रेचर हमारा हिंदी दो पार्ट में डिवाइड़ है ना लिट्रेचर एना लैंगविज तो लैंगविज को तो हम लोग हिंदी में व्याक्षरण कहते हैं तो मगर हिंदी लिट्रेचर को क्या बोलेंगे हिंदी लिट्रेचर को बोलते हैं हिंदी साहित और हिंदी साहित हमारा दो पार्ट में divided है, तो वो दो पार्ट हमारे क्या है, गद्यखंड और काव्यखंड, अब यह हमारा जो पार्ट है, किस में आता है, हमारा काव्यखंड में आता है, क्यों, क्योंकि यह एक कविता है, क्या है, कविता है, कविता है, दोहे हैं, यह सभी हमारा किस में आएगा, wise explanation भी देखिएंगे चरू करते हैं अब जब कविता हमारे सामने आती है न तो ध्यान रखो कविता हमेशा लै के साथ पढ़ी जाती है मतलब थूड़ा सा गाते हो यह निकि पूरा ही गाना है लै होना चाहिए थोड़ा अब क्या दिया है इसमें इसको कैसे पढ़ेंगे वा देखो मा आज क्या वा देखो मा आज खिलोने वाला फिर से आया है कई तरह की सुन्दर सुन्दर नए खिलोने लाया है हरा हरा तोता पिंजने में गेंद एक पैसे वाली चोटी सी मोटर गाड़ी है सर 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 चलने वाली तो हम इसको हमेशा ऐसे पढ़ते हैं अगर आपने इसको ऐसे पढ़ा यह अभी सही तरीका था हमने आपको बताया अब गलत तरीका क्या है आप अगर कविता ऐसे पढ़ोगे बाद देखो मा खिलोने वाला फिर से आया कई तरह के सुन्दर सुन्दर नए खिलोने लाया है तो हमें इस तरीके से नहीं पढ़ना यह गलत तरीका है कविता है तो थोड़ा लै में पढ़ेंगे तो अब यहाँ पर क्या है एक छोटा सा बच्चा है जो अपने मा से बोल रहा है क्या बोल रहा है मा वो देखो आज फिर से खिलोने वाला आ गया है जैसे आप लोग की घर के बाहर बहुत सारे फेरी लगाने वाला आते है सबजी वाला आता है, सबजी ले लो, कबाडी वाला आता है दूद वाला भी आता है और कभी-कभी साडी बेचने वाला, सूट बेचने वाला बहुत तरह की चीज़े बेचने वाले लोग बाहर आते हैं तो उसी तरीके से खिलोने वाला भी आया है और तो बच्चा क्या बोलता है? मा उसके पास बहुत तरह-तरह के सुन्दर-सुन्दर खिलोने है देखो उसके पास एक हरा-हरा सा तोता है जो पिंजरे में हैं कैसा तोता है? हरा-हरा सा है जो पिंजरे में हैं और एक गेंद लाया है जो एक पैसे वाली है गेंद जो लाया वो कैसी है? एक पैसे वाली है और एक छोटी सी मोटर गाड़ी है तो कैसे चलती है, सर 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 करके चलती है तो यह बच्चा जो है अपनी मा से बोड रहा है मा वो खेलोने वाला ऐसे ऐसे खेलोने लेकर आया है अब यह जो lines हमने पढ़िए इतनी lines पढ़ी न? अब इतनी lines का हम प्रसंग देखेंगे अब प्रसंग क्या होता है? संकलित कविता खिलोने वाले से लिगई है तो ये भाग पाँच भी कहां से लिगई है खिलोने वाली से अब इसको लिखा किस ने है इसकी कवेत्री सुबध्रा कुमारी चौहान है अगर मेल होता कोई तो हम बोलते कवी लेकिन यहाँ पर क्या है एक फीमेल मतलब एक इस्तरी है जिन्होंने लिखा है तो वो क्या बोलेंगी कवियत्री कवियत्री कौन है सुबद्रा कुमारी चौहान तो प्रसंग में हम इतना ही लिखते हैं अब इसकी व्याख्या अब जो हमने कवित लाइन्स पढ़ी है इसको हम सरल एक पैराग्राफ मे बना कर लिखेंगे पैराग्राफ में हमने समझ लिया क्या क्या है तो क्या बोलेंगे वालक अपनी मां से कहता है कि आज फिर से खिलोना वाला तरह तरह के खिलोने लेकर आया है उसके पास पिंजने में बंद हरा हरा तोता है उसके पास एक पैसे वाली छोटी सी मोटर काड़ी चलती है तो मत्तर जो कविता की लाइन हमें ते हमने कैसे किया सरल हिंदी में करके लिख दिया he आप से व्याक्या पूछी जाती है या आश्रिक पूछा जाता है तो आप इसी तरीके से लिखेंगे तो कविता को हमने आपको समझाया अब इसके आगे आने वाली लाइन्स को पढ़ते हैं क्या दिया है सीटी भी है कई तरह की कई तरह के सुंदर खेर चाबी भर देने से भगबग करती चलने वाली रेल गुडिया भी है बहुत भली सी पहने कानों में वाली छोटा सा है टी सेट छोटे छोटे लोटा थाली तो अब यहाँ पर क्या बोल रहा है अभी वो खिलोनों के बारे में ही बता रहा है अभी उसने क्या बताया था हरा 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 तोता है पिंजरे में बंद और एक चोटी सी गाड़ी है जो चाबी भरने पर कैसे चलती है सरसर चलती है अब क्या बोला है उसके पास कई तरह की सी चाब भी तेज भग भग घर संगैं मतलब सुंदर भूलिय यहां सब यह सुद्सेक वारे हैं इसंदर से स्लुआ पहनी हे Citrix educator तो सब कुछ भी होग है तो वो एक छोटा सा उसके पास tea set भी है और छोटा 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 लोटा थाली है। तो यहाँ पर क्या दिया है प्रस्तुत पंक्तिया हमारी पार्ट पुस्तक रिम्जें भाग पांच में संकलित कविता खिलोने वाली से ली कई है इसकी रचैता है सुबध्रा कुमारी चौहान कौन इसकी रचैता है सुबध्रा कुमारी चौहान प्याख्या क्या है बालक अगरी की पंक्तियों को देखते हैं अब आगी की पंक्तियों को देखते हैं मुन्नु ने गुडिया ले ली है मोहन ने मोटर गाड़ी मचल सरला कहती है मा से लेने को साड़ी कहीं खिलोने वाला भीमा क्या साड़ी ले आता है साड़ी तो वा कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है तो अब इन पंक्तियों में क्या है तो उसने बोला कि उसके पास देखो अभी क्या था छोटा सा टी सेट था और छोटे छोटे लोटा था ली थे अब क्या है उसके पास और उसके पास छोटे छोटे धनुशबार हैं और तलवार भी है उसके पास छोटी छोटी सी बच्चों दलवार तो इतनी बड़ी होगे तो उतनी बड़ी बड़ी हो उसके पास दलवार भी है नए खिलोने ले लो भाईया जोर जोर से रहा पुकार और वो जोर जोर से पुकार लाया है कि सभी लोग आओ खिलोने लो मैं नए नए खिलोने लेकर आया हूँ मुन्नू ने गुडिया ले लिए अब किस बच्चे ने क्या क्या लिया है वो बताते हैं कि मुन्नू ने गुडिया ली है और मोहन ने मोटर गाड़ी ली है और सरला जो है वो बार-बार मचल रही है अपनी मा से कि मुझे एक साड़ी ले दू तो बच्चा क्या बोलता है कि खिलोने वाला भी कहीं साड़ी रखता है खिलोने वाला साड़ी तो नहीं रखता है तो साड़ी तो कौन रखता है कपड़े वाला लगता है जो कभी-कभी हमारे घर के बाहर आता है अब प्रसंग सेम वही रहेगा प्रस्तुत पंक्तिया हमारी पार्ट पुस्तिक रंजिम भागपात से की कविता खिलोने वाले से ली गई है इसकी रचेता सुबद्रा कुमारी चोहान है अब इसकी व्याख्यात कैसे अब जैसे वोज लाइन सी उनी को आपको कैसे करना है सरलहिंदी में करके उसकी एक पैराग्राफ बना देना है तो पैराग्राफ कैसे बनाएंगे बालक अपनी मा से कहता है कि आज फिर खिलोने वाला तरह तरह के खिलोने लेकर आया है खिलोने वाला जोड़ जोड़ से बोल रहा है उसके पास नएने खिलोने है वा अने खिलोने के साथ धनुशबार और तलवार भी बेच रहा है मुन्नो ने गुडिया खरे दी और मोहन ने मोटर गाड़ी सरला अपनी मां से कहती वा खिलोने वाले से उसके लिए साड़ी खरीद दे इस पर वालक अपनी मां से कहता कि क्या कभी खिलोने वाले साड़ी लेकर रखता है कभी नहीं लगता ना साड़ियां तो कपड़े वाला बेचने वाले रखते हैं जो कभी कभी आते हैं तो मैं बच्चा भित्ता समझदार था, साडी वो देले को बोल रही है, साडी तो खिलोने वाले के पास होगी नहीं, वो कहा मिलेगी, वो तो मिलेगी कबड़े वाले के पास में, अब आगे की पंग्तियां देखते हैं, अम्मा तुमने तो लाकर के मुझे दे दिये पैसे च मैं तलवार खरीदूंगा मा या मैं नलूंगा तीर कमान जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान तो अब यहाँ पर क्या है अब बच्चा जो है वो लेने की बात कर रहा है क्या बोल रहा है अम्मा तुमने मुझे चार पैसे दे दिया उत्ते सारे खिलोने लेके आ तो उसे मा ने समझ लिया कि ये भी खिलोने लेना चाहता है तो उसकी मा गई अंदर से उसको चार पैसे लाकर दे दिये तो वही बोल रहा है कि मा आपने मुझे चार पैसे तो दे दिये लेकिन मैं कौन सा खिलाओना लूँ तुम मन में करें तुम यह सोच रही होगी कि यह कौन सा खिलाओना लेगा तुम सोच ये लोगी कि मैं जो हूँ मैं तोता ले लूँगा बिली ले लूँगा मोटर काल ले लूँगा मगर मैं ये सब कुछ भी नहीं लूँगा मैं क्या लूँगा तलवार लूँगा ये तो जो तोता बिली है ये बच्चों के खेल है मगर मैं क्या लूँगा? मैं एक तलवार खरीदूँगा और एक तीर कमान लूँगा क्यों? क्योंकि इससे मैं जंगल में जाऊंगा और एक जैसे ताड़का राक्षुसी को मारा था राम जी ने वैसे ही मैं उन्सको मारूगा तो अब इन लाइन्स की भी प्रसंग वैसे ही रहेंगी प्रस्तुत पंक्तिया हमारी पार्ट पुस्तुक रिम्जम भाग पांच में संकलित कविता खिलोने वाले से ली गई है इसकी रचैता सुबध्रा कुमारी चोहान है सेम वहीं चलेगा पूरे पंक्तियों में कहीं कुछ चेंज नहीं होगा व्याख्या बदलेगी व्याख्या में क्या आएगा बालक अपनी मा से कहता खिलोने वाले के आने पर तुमने मुझे चार पैसे दे दिये है अब वह विचार कर रहा है कि उसे कौन सा खिलोना खरीदना चाहिए अब वह सोच रहा है कि उसे कौन सा खिलोना खरीदना चाहिए वह मा से कहता है कि वह भी इस बारे में विचार कर रही होगी कि मा सोच रही होगी कि मेरा बेटा कौन से खिलोने लेगा अगर वह सोचती है कि उसका बेटा अन बच्चों की तरह तोता बिल्ली मोटर या रेल गाड़ी खरीदेगा तो वह गलत सोचती है जो सब बच्चों ने लिया मोटर गाड़ी तोता बिल्ली अगर वो सोच रहे हैं कि मैं बोलूँगा तो मैं वो तो बिल्कुल नहीं लूँगा उसका बेटा इन खिलोनों को कभी नहीं लेगा वो कहता है ये खिलोने तो बच्चों के खेल है वा तो तलवार या तीर कमान खरीदेगा और जंगल में जाकर राम की तरहे किसी ताड़का को मार गिराएगा ताड़का राक्षर सी थी ना तो जैसे राम जी ने ताड़का को मारा था वैसे ही मैं जंगल जाऊंगा और किसी ताड़का को मार के गिरा दूँगा आगे की पंक्ती है तपसी यग्य करेंगे असुरों को मैं मार भगाऊंगा योही कुछ दिन करते करते राम चंदर बन जाऊंगा यही रहूंगा को सल्या में तुमको यही बनाऊंगा तुम कह दोगी वन जाने को हस्ते हस्ते जाऊंगा पर्मा बिन तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा अब वो बच्चा है छोटा सा तो वो क्या बोलता है कि मैं जो है ना वहाँ जाके तार्का को मारूंगा और जो तपसी यग्य कर रहे होंगे उनको परिशान करने के लिए जितने असुर असुर मतलब राक्षस जितने भी राक्षस आएंगे मैं उन सभी को मार भगाऊंगा और ऐसा ही करते करते मैं एक दिन खुद रामचंद्र बन जाऊंगा यही रहूंगा कौसल्या मैं तुमको यही बनाऊंगा मतलब मैं तुम्हारे पास यही पर रहूंगा और तुमको ही कौसल्या राम जी की माता कौन थी लिए कौसल्या माता थी जाओंगा राम जी भी तो हस्ते बन को गए थे क्यों गए थे क्योंकि उनके पिता जी और माता जी नोंने आ गया दे थी कि तुमको 14 साल बन में गुजारने हैं तो अगर आप भी मुझे बोलोगी तो मैं भी वही करूंगा अब इतना तो से बोल दिया लेकिन अब वो छोटा बच्चा वो क्या बोले कि मैं आपके बिना कैसे रह पाऊंगा मैं तो छोटा बच्चा अब मैं तुम्हारे बगेरवन में कैसे रह पाऊंगा मैं वहापे नहीं रह पाऊंगा तुम्हारे बिना दिन बर घूमूंगा जंगल में लोट कहां पर आऊंगा किस से लूंगा प पूरा दिन जंगल में घूमने के बाद राक्षुस को माने के लिए पूरा दिन जंगल में घूमना पड़ेगा ना, तो पूरा दिन जंगल में घूमने के बाद जब लोड कर आऊंगा, तो मैं किस से रूठ हूंगा, किस से पैसे लूँगा, जब तुम तो होगी नहीं, जं चाही चीजे खिलाएगा अब बच्चा बोल तो मैं बन चला जाँगो तो मुझे मिलेगी नहीं तो मुझे कौन प्यार करेगा कौन मनाएगा कौन पैसे देगा तो वो यह चीज यहाँ पर बोल चाहा होता है तो अब हमारे पास क्या आता है इन अंतिम पंक्तियों की जो है प पार्ट सेम है, रचैता सेम है, तो सभी एक ही रहेगा, अब इसकी व्याख्या क्या है, बालक अपनी माह से कहता है कि वो खिलोने वाले से तलवार या तीर कमान खरीदेगा, और जंगल में जाकर राम की तरहे किसी ताड़का को मारेगा, वो सभी असरों को जंगल में मार ताकि तपस्वी गड़ शांती पूर्वक यग्य कर सके, क्योंकि जो रिशी मुनी होते हैं, साधू होते हैं, वो यग्य करते हैं, और जितने राक्षुस होते हैं, इनको बड़े बरिशान करते हैं, तो जैसे राम जी रिशी गड़ियों को मदद करते थे, उसी तरीके से ये भी करेगा इस प्रकार से वह एक दिन रामचंद्र बन जाएगा और उसकी मा कोशल्या बन जाएगी अगर उसकी मा उसे बन जाने का आदेश देगी तो वह खुशी-खुशी बन भी चला जाएगा लेकिन बालक शीकर ही दुखी हो जाता है खुशी-खुशी अभी तो रा किसे रहेगा जंगल में वह किससे पैसे मांगेगा किससे रूठेगा कौन उसे मनाएगा और गोध में बिठाकर अच्छी-चीजे देगा तो बालक बड़ा इस चीज से परिशान हो जाता है कि वह क्या करें तो यह हमारे पास एक कविता थी यह जो हमारी लिखी थी यह किस किस तरीके से एक छोटा सा बच्चा हामेद की यहाँ पर कहानी दी गई है छोटा है लेकिन कितना समझदार है वो अपनी दादी की तकलीफों को जानता है और उनकी तकलीफों को समझता है उसके पास पैसे कम होते हैं लेकिन जित्ते होते हैं वो जरूरत की चीजों को खरी तो इसी पर ये छोटी सी कहानी है एदगा जिसकी रचेता है प्रेम चंद जी मुन्शी प्रेम चंद जी इसकी रचेता है बहुत ही अच्छी कहानी है आगे भी क्लासस में पढ़ोगे तो ये आपका इससे रिलेटिट कोई कोशन आंसर नहीं आएंगे लेकिन ये आपको एक इंटेइन्मेंट जरूर है तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं इस कहानी को कहानी का नाम है इदगा अब इदगा होता क्या है आद के दिन लगने वाले मेले को इदगाह बोला जाता है, इदगाह मतलब एक मजज़ित के बड़ी मज़ित के पास में मिला लगा है इद के दिन, तो वही है इदगाह, और वहाँ पर किस तरीके से ये छोटे-छोटे बच्चे जाते हैं, क्या-क्या खिलोने खरीदते हैं, इनी सब के बारे में हमारे सामने तो सब्से पहले इद का दिन कैसे शुरू हो रहा है, ये देखेंगे, तो क्या है, रम्जान के पूरे 30 रोजे के बाद 30 दिन ब्रत रखा जाता है, उसके बाद इद आता है, घाओं में कितनी चहल पहले, इदगाह जानी की तयारियां हो रही हैं, किसी के कुर्टे का बटन नहीं है पडोज के घर से सुई तागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए है उसमें तेल डालने के लिए तेली के पास भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलों की सानी पानी दे दे दें इद गा से लोटते लोटते दुपहर हो जाएगी लड़के सबसे जादा पसंद है किसी ने एक रोजा रखा है वह भी दुपहर तक किसी ने वह भी नहीं रखा लेकिन इद गा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है तो अब क्या है इद का दिन है सबको इद गा जाना यानि की मेले में जाना है तो सुबह सुबह सब जल्दी जल्दी त तो सब इसी तरीके से हैं और सबसे ज़्यादा खुश हैं बच्चे क्यों क्योंकि मेला जाने की खुशी उनसे ज़्यादा किसी को भी नहीं है रोजे बड़े बुढ़ों के लिए होंगे इनके लिए तो इद है रोज इद का नाम रटते थे आज वह आ गई अब जल्दी पड़ी है कि लोग इद गहा क्यों नहीं चलते अब क्या है जो छोटे छोटे बच्चे हैं भाई 30 दिन का रोजा तो नहीं रख सकते किसी ने एक दिन का रोजा रखा किसी ने आधे दिन का रोजा रखा किसी ने डेर दिन का मतलब भूके रहे हैं एक तरीके से रखें खुश हैं अब रोजे तो बड़े बुढ़े लगते हैं डेली बच्चे रट रहे थे इद आएगी ये करेंगी इद आएगी वो करेंगी और अब अब कहने की जल्दी क्यों नहीं ईडगा चलते हैं सबको ईडगा जाने की बहुत जल्दी हैn। वार वार जेव से अपना ख़जाना निकाल कर गिंते हैं और खुश होकर फिर रख लेते हैं। खजाना मतलब उनको ईदी के रूप में जो पैसे मिले हैं, वो उनके पास में हैं, अब इसी से ईद गहा जाकर वो मेले में सब चीजे खरी देंगे, खाएंगे, जूरा जूलेंगे और उनके लिए तो वो खजाना हैं, बार बार निकालते हैं, जेब से गिनते हैं और फिर र गिनत चीजे लाएंगे, खिलोने, मिठाईया, बिगुल, गेंद, नाजाने क्या क्या और सबसे जादा प्रसन्न है हामिद, तो अब क्या है, सभी खूब सारे पैसे ले लेके, किसी के बास 12 हैं, 15 हैं, लेकिन सबसे जादा खुश है हामिद, वो बहुत जादा खुश है, ह इसका गोटा काला पड़ गया है, पाओं में मेला चला, गाओं से कहां चला, मेला चला, और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था, कभी सब के सब दोड आगे निकल जाते, फिर किसी पेड के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते, ये लोग क्यों इतना धी धीरे धीरे चल रहे हामिद के पैरों में तो जैसे पर लग गए थे, हामिद छोटा सा बच्चा था, अपनी दादी के साथ रहता था, उसके माबाब दोनों ही नहीं थे, तो वो भी बच्चों सभी बच्चों के साथ में कहां जाता है, मेला जाता है, जैसे बच्चे हैं थ से लगता उसके पैरों में पर लगया वो जल्दी से इदगा पहुंच जाना चाहता है शहर आ गया अब इदगा कहां पे थी शहर में ये सभी गाउं से आये थे बड़ी-बड़ी इमारते आने लगी ये अदालत है कॉलेज है ये क्लब घर है इतने बड़े कॉलेज में कितने बड़े लड़के पढ़ते होंगे सब लड़के नहीं है जी बड़े-बड़े आदमी हैं सच इनकी बड़ी-बड़ी मूचे हैं अब बच्चे कैसे आपस में बात कर रहे हैं एक एक इमारत देख रहे हैं कॉलेज में अब बड़े-बड़े लड़के क्या होते हैं उनकी मुझे दाड़ी आ जाती है तो यहां बोलते हैं यह सब लड़के नहीं हैं यह सब आदमी हैं जो कॉलेज में पढ़ते हैं इनकी बड़ी-बड़ी मुझे हैं इतने बड़े हो गए अभी तक पढ़ने आते हैं तो बोले इतने बड़े हो गए अभी भी पढ़ते हैं ना जान मदरसे में, दो, तीन बढ़े-बढ़े लड़के हैं। मतलब उनका एक छोटा सा श। सूल जो गाओं में हैं। इसलामिक जो एड़्ूकिशन देता है, उसको बोलते हैं मदरसे। तो वहां मदरसे में क्या हैं छोटे कुछ बड़े बड़े लड़के भी हैं बिल्कुल तीन कोड़ी के हैं तीन कोड़ी के मतलब बेकाल लड़के हैं रोज मार खाते हैं काम से जी चुराने वाले इस जगहा भी उसी तरह के लोग होंगे क्या तो हामित बोलता है कि मेरे हां मदरसे में भाई ऐसे बड आने वाले भी ऐसे ही होते होंगे क्या सैसा इदगा नजर आया नमास खत्म हो गई लोग आपस में गले मिल रहे हैं तब मिठाई और खिलोने की दुकान पर धावा होता है सबसे पहले इद की नमास पढ़ी जाती है गले मिलते हैं दूसरे को मुबारक बात देते हैं और फ आसबान पर जाते हुए मालूम होगे कभी जमीन पर गिरते हुए यह चरकी लकडी के हाती घोडे उट चड़ों पे लटके हुए एक पैसा दे कर बैट जाओ और पच्चिस चक्रों का मजा लो तो अब वहां पर डिसकुशन हो रहा है जूनों के बारे में खिलोने के बारे में तो वह जो गोल-गोल होता है चुरका है उसमें बैट जाओ कभी हम उपर जाते हैं और को और खुब मजे करो हामें दूर खड़ा है सब बच्चे आपस में डिस्कस करने हैं लेकिन हामें दिन सबसे दूर खड़ा है तीन ही पैसे तो उसके पास है उपने कोश का एक तिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता तो उसने कहा कि मेरे पास तो तीन पैसे है अगर एक पैसा इस चक्कर के लिए दे दूँगा तो मेरे पास क्या बचेगा तो वो अब अपनी जो उसके पास खजाना था यानि तीन पैसे का उसका अगर एक पैसा दे देता यानि कि एक तिहाई उसने दे दिया तो अब उसके पास बचा क्या, दो पैसे, तो वो उसके पास कुछ पैसे नहीं बचते, इसलिए वो चकर खाएगा नहीं, मतलब वो जूला नहीं जूलेगा, उसने ये डिसाइड किया, सब चर्कियों से उतरते हैं, अब खिलोने लेंगे, सब जूला जूल चुके, सारे बच भिष्टी और धोबिन और सादू, वाह, कितने सुन्दर खिलोने, अब बोलना ही चाहते थे, अब वहाँ पर क्या, खूब सारे खिलोने लगे थे, मिट्टी के छोटे-छोटे खिलोने लगे थे, भिष्टी, जो पानी पहलाता है, वकील था, राजा था, सब बहुत तरह- कि अभी बोल पड़ेंगे, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पकड़ी वाला, तो महमूद क्या लेता है, वो एक सिपाही लेता है, पुलिस का सिपाही जो तब ऐसे लेता है, कंदे पर बंदूग रखे हुए है, मालुम होता है, अभी कवायत किये चला जा मोशिन को भिस्ती पसंद आया कमर जुकी हुई उपर मशक रखे हुई मशक मतलब एक थैला होता है चम्डे का बना होता है उसके अंदर पानी रहता है तो उसको बोलते हैं भिष्टी वो लोगों को पानी भी पिलाता है और सब को पानी देने का काम करता है तो उसको बोलते है बेश्टी उसके कमर जुकी हुए होती क्योंकि कंधे पे बहुत भारी थैला होता है पानी का हाँ हम माight मशक बोलते हैं उसके पानी बहरा होता है वो ऐसे जुके चलता यह सब को एसे जुक जुक के पानी पिला ता रहता है मशक का मूँ एक हाथ से पकड़े हुए यह वहां मशक से पानी उडएलना ही चाहता है तो वो क्या है एक हाथ से पकड़ लेता है कि लो भी आ पानी उड़ेलो नूरे को वकील से प्रेम था, नूरे ने क्या लिया, वकील लिया, कैसी विद्वता है उसके मुख पर, यानि कि उसका मुख ऐसा लग रहा था कि बहुत जादा नौलेज़ वाला है, मतलब बहुत बड़ा विद्वान है उसको ऐसा लग रहा था काला चोंगा नीचे सफेद अचकन, अचकन के सामने की जेब में घड़ी, सुनहरी, जंजीर, एक हाथ में काणून का पोथा लिये वे, तो जैसे वकील होते हैं, ब्लैक कोट पहने हुए, सफेद अचकन पहने हुए, हाथ में किताब लिये हुए और जंजीर पहने वे, पौक तुना दी कोटमें जाएगा और वहां पर भैस करेगा ये सब दो दो पैसे की हिलोने 7 विल जाएगा जरा पानी पड़े तो सारा रंग धुल जाएगा ऐसे खिलोने लेकर वा क्या करेगा लेकिन लल्चाई हुई आखों से खिलोनों को देख रहा था और चाहता था कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में ले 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 अब हामिद है तो बच्चा अब उसे लग रहा था क मेरे पास तो कुल तीन पैसे हैं दो पैसे का ये ले लूँगा मेरे पास का बच्चे का और ये कैसा जरा सा हाथ से टूटा चूट चूट कोई मिट्टी के खिलोने थे पानी पड़ा रंग चला गया तो मगर बच्चा तो बच्चा है उसे लग रहा था कि एक बार में ये मिठाईयां आती हैं सब ने खिलोने ले लिए हम इतने कुछ ने लिया हम इतने जूला भी ने जूला अब खाने की बारी आती है सब मिठाईयों की तरफ आते हैं किसी ने रेवडिया ली किसी ने गुलाब जामुन किसी ने सोवन हलवा सभी मज़े से खा रहे थे सब ने कोई आकर्षन नहीं था जो चोट चुट यो बच्चे उनके लिए हां कोई मतलब ही नहीं था बढ़ों के लिए थी वे सब आगे बढ़ जाते हैं हामित लोहे की दुकान पर रुख जाता है सब बच्चे आगे बढ़ेगे क्योंकि वहां पर कोई मतलब करने है लेकिन हामित एक लोही की दुकान होती है वहां पर रुख जाता है कई चिम्टे रखे हुए थे चिम्टे मतलब आप लोही देखा हो रहा ममा जब रोटी सेकती है तो वह आग पर से चिम्टे से रोटी उठाती है उसको चिम्टा बोलते है तो उसको वो चीज उसको ने उसको दिखी उसे खयाल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तब इस र उसके दादी को तकलीफ होती थी रोटिया सेकने में उंगलियां जल जाती थी तो उसने सोचा क्यों नहीं एक चिम्टा ले लेता हूं घर में एक काम की चीज आ जाएगी दादी की उंगलियां जलने से बच जाएगी खिलोने से क्या फाइदा जरास गिरेगा तूट जाएग पैसे बरबाद तो वो ये अपने मन में विचार कर रहा होता है हामित के साथ ही आगे बढ़ गए सबील पर सब के सब शर्बत पी रहे सबील मतलब जहां पर शर्बत मिलता है देखो सब कितने लालची हैं इतनी मिठाईयां ली मुझे किसी ने एक भी ना दी उस पर कहते हैं म मेरे साथ खेलो मेरा ये काम करो तो सब अपना दोस्त होने का वादा मतलब बोलते हैं कि मेरे साथ खेलो ये करो मेरा काम करो और सब इतनी मिठाईयां खा रहे थे मुझे किसी ने एक मिठाई तक कि लिए नहीं पूछा ये कैसे दोस्त तो वो सभी आगे थे अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा तो पूछूंगा, खाए मिठाईयां, आप मुह सड़े का, फोड़े फुंसिया निकलेंगी, आपकी जबान चटोरी हो जाएगी, सब के सब हसेंगे कि हामिद ने चिम्टा लिया हसें, मेरी बला से उसने दुकानदार से पूछा ये चिम्टा कितने का है, तो अब वो मनी मन में सबको बद्वा भी दे रहा है, मीठा खाएंगे, दाथ सड़ेंगे, मुह में फोड़ा फुंसिया निकलेंगी, खुदी की जबान खराब होगी जाने दो, अब मैं चिम्टा लूँगा तो सब भी बोलेंगे हैं, हामिद ने चिम्टा लिया, फाल उसने बोला, यह तुम्हारे काम की चीज नहीं है, दुगान जाने सीधे ऐसे बोला, विकाओ है की नहीं, हामिद गुस्टे से बोला, विकाओ है की नहीं, विकाओ क्यों नहीं है, और यहां क्यों लाद कर लाए हैं, तो मतलब अगर तुम्हें बेचना नहीं है, तो तुम क्यों नहीं बता रहे हो ये कितने का है तो उसने क्या बोला कि ये छे पैसे का है अब हामित के पास तो तीन पैसे और वो कितने का चिम्टा लगा रहा है छे पैसे का हामित का दिल बैठ किया अब उसे तकलीज उसको दुख लगा कि हाए मैं चिम्टा भी नहीं ले पाऊंगा क्या बोलता ठीक ठाक बताओ ठीक ठीक पांच पैसे लगेंगे लेना हो तो लो नहीं चलते बनो तो उसने हामिद ने बोला ठीक ठीक लगा तो उसने बोला पांच पैसे लगेंगे तो लेना है तो लो चिंटा मुझे दे दूत थीन पैसे में क्यों आसे कहता हुआ आगे बढ़ इसा likewise इसे वी चिंटा Under我就 को आगे बढ़ जाता है लेकिन दुकान दैनल ke usश कुछ यही कंधे पर रखांतु सिंदे कैसे कांट करके कांटा करके मानों बंदूखा अोग कट्लब है यां शां से करता हुआ संगियों के पास पूहा और आके अपने साथियों के और बोला यह चिमॉटा क्यों लाया है पगले इस से क्या करेगा हामिद ने चिमॉटे को जमीन पर पटक कर कहा उसे जमिउठाइ और ऐसे करए पटक दिया चिमॉटे को कहा ज़रा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो सारी पसलियां चुर चूर हो जाएंगी उसने अपना चिम्टा फेका तो उसने बोला अपना भिष्टी ऐसे पटक के देखो पूरा चूर चूर हो जाएगा महमूद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है तो उसने बोला भई हम लोगों ने खिलोना लिया है तो तुम्हारा चिम्टा क्या कोई खिलोना है? हामिद, खिलोना क्यों नहीं है? अभी कंधे पर रखा, बंदूख हो गई तो अब उसने अपने चिम्टे के सारे फायदे बताने शुरू किये कंधे पर रखो, खिलोना हो, बंदूख हो गया, हाथ में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो इसमें मनजीरे का काम ले लू मनजीरा जो बसता ना अब उसको खटखट करोगे तो कैसे आवाज आएगी एक चिम्टा जमा दू तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए उसने बोला एक चिम्टा अगर तुमारे खिलोने पर मारूं तो ये सब तुमारे खिलोने फुट फुट जाएंगे तुमारे खिलोने कितने ही जोर लगाएं मेरे चिम्टे का बाल भी बाका नहीं कर सकते मेरा बहादूर शेर है चिम्टा तो उसे का आप तुम्हारे खिलोने कितना भी जोर लगा ले मेरे चिम्टे का कुछ नहीं कर सकते हैं तो मेरा चिम्टा क्या है शेर है शेर का कोई कुछ नहीं कर सा था उस दिरे मेरा चिम्टा क्या है शेर है सम्मी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलो के दो आने में उसने खंजरी ली थी बजाने के लिए एक यंट होता है उसने बोला मेरी खंजरी तुम ले लो और अपना चिम्टा मुझे दे दो शमी ने ऐसा बोला एक बच्चे ने हामिन ने खंजरी की और उपेक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फाड़ दे उसमें वो लगा होता है कपड़ा टाइप का तो उसमें बोला कि अगर मेरा चिम्टा चाहे तो ऐसे घुज जा तुम्हारी खंज्री का पेट फट जाएगा बस एक चमड़े की जिल्ली लगा दी धब धब बोलने लगी जरा सा पानी लग जाए तो खत्म हो जाए मेरा बहादूर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तुफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा तो उसमें बोला कि तुम्हारी खंज्री क्या एक चमड़ा लगा दिया जरा सा आग में जाए जल जाए, पानी पड़ जाए, बेकार हो जाए मेरा चिम्टा कहीं पर भी डाल दो कुछ नहीं होगा वो तो बहुत ही मजबूत है तो हामित यहां अपने चिम्टे की जो है खुब बढ़ाई करता है सब को खुब अच्छे बता रहा है कि मेरा चिम्टा ये है ये और सबने जो खिलोने लिये थे अब क्या है सबको अपने खिलोने बुरे लगने लगे थे उन्हें लग रहा थे ये चिम्टा बड़ा फायदे वाला कि इसको कैसे कैसे लग रहा था आगे देखते है चिम्टे ने सभी को मोहित कर दिया क्योंकि हामिद ने चिम्टे की इतनी जादा बढ़ाईया कर दी कि सब अब चिम्टे की दरफ एट्रेक्ट हो चुके थे अब सबको क्या चाहिए था चिम्टा चाहिए था लेकिन अब पैसे किसके पास धरे सब अपना पैसा खर्च कर चुके खिलोने में खेलने में खाने में सब में खर्च कर चुके अब किसी के पास पैसे नहीं बचे थे फिर मेले से दूर निकल आये थे पैसे भी नहीं थे और चलते चलते कहा निकल आये थे मेले से काफी बहरा भी आ गए थे नौ कब बज गए धूप तेज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही है बाप से जिद भी करें तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चाला किसी लिए बदमाश ने अपने पैसे बचा के रखे थे अब समर में क्या सोच रहे थे कि भई पैसे बचे नहीं है मे बच्चे थे ना अब किसमें दो पार्ट में बच गए थे एक और मिट्टी और दूसरी और लूहा मतलब एक दल था जो मिट्टी के खिलोनों के साथ अभी भी टिका था और दूसरा कहां चिम्टे के साथ हो गया था लोहे के साथ में हो गया था अगर कोई शेर आ जाए मिय बिष्टी के छक्के छूट जाएंगे मिया सिपाही मिट्टी की बंदुग छोड़ कर भागी वकील सहाब की नानी मर जाए चोंगे में मूँ छिपा कर जमीन पर लेट जाएं मगर यह चिम्टा यह भादुर यह रुस्तों में हिंद लपक कर शेर की गर्दन पर सवार हो लेकिन यह लोहा क्या होगा लोहे का जो चिम्टा है वो शेर के उपर सवार होगा और उसकी आखें निकाल लेंगे क्यों क्यों कि भाई यह मजबूत है यह सब तो मिट्टी के हैं टूट जाएंगे मोशिन ने एरी जोटी का जोड लगा कर कहा अच्छा पानी तो नहीं भर सकता है अब मोशिन ने अपनी अकल लगाई विष्टी पानी भर सकता है तो उसने बोला कि यह जो चिम्टा है क्या यह पानी भर सकता है यह पानी तो भर नहीं सकता बही चिम्टा कैसे पानी भरेग तो उसने बोला कि अगर ये चिम्टा भिष्टी को डांट लगाएगा कसके तो भिष्टी ही दौडता हुआ आएगा और उसके दर्वाजे पर पानी छिड़क कर जाएगा महसिन परास्त हो गया पर महमूद ने कुमुक पहुचाई अब महसिन की तो बोलती बंद हो गई उसके पास भिष्टी था उसको हरा दिया अब कौन आए मैदान में महमूद उनने का बोला अगर बच्चु पकड़े जाए तो अदालत में बंधे बंधे फिरेंगे तब वकील सहाबी पैरों पे पड़ेंगे तो अब महसिन ने महमूद ने क्या खरीदा था महमूद ने एक वकील खरीदा था अब उनने बोला कि अगर पुलिस पकड़ ले जाएगी बंधे रहोगे तो वकील ही काम आएगा नहीं तो बंधे भंदे खड़े रहोगे हामित इस प्रबल नूरे ने क्या लिया था सिपाही लिया था तुरंग बोलता मेरा ये सिपाही तुमको पकड़ने के लिए आएगा हामिद ने मूँ चड़ा कर कहा यह बेचारे हम बहादूर उस्तमें हिंदु को पकड़ेंगे वो बोले कि ये बेचारे वकील और सिपाही हमको पकड़ेंगे इस चिम्टा रुस्त में हिंदु को पकड़ेंगे अच्छा लाओ अभी जरा कुष्टी हो जाए इनकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे पकड़ेंगे क्या बेचारे तो उसने बोला कि अच्छा चलो ठीक है ये मुझे पकड़ने आएगा चलो तुम अपना सिपाही लाओ अपना फिष्टी लाओ और ये मेरा चिम्टा चलो इनमें मैं कुष्टी हो जाए देखें क्या हमको पकड़ पाएंगे मौसिन को एक नई चोट सुझ गई तुम्हारे चिम्टे का मुझ जोर रोज आग में जलेगा जाईगा जाईगा उसने समझा था कि हामित लाजवाब हो जाएगा लेकिन ये बात ना हुई हामिद ने तुरंट जवाब दिया आग में बहादुरी कूदते हैं जनाब आग में खूदना वाकाम है जो रुस्त में हिंद ही करता है तो मोसिन ने सोचा कि आप इसका तो वो कोई जवाद हामिद दे नहीं पाएगा लेकिन हामिद यह बोलता है कि भाई आग में कूधना बहादरों का काम होता है और मेरा चिम्टा तो रुस्तों में हिंद है वो तो आग में भी कूध जाएगा मैमुद ने एक जोर और लगाया अब मैमुद फिर से बोलता है हम इसको परास्त करने के लिए क्या वकील सहाब कुरसी मुएच पर बैटेंगे तुम्हारा चिम्टा तो बाबर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहेगा तो उसे बोला वकील सहाब कुरसी पर बैटते हैं और तुम्हारा चिम्टा कहां रहेगा बाबर्ची खाने यानि कि रसोई घर किचन में पड़ा रह कितने ठिकाने की बात कही पठे ने चिम्टा बाबर्ची खाने में पड़े रहने के सिवा और कर क्या सकता है तो नूरे और शमी क्या कहते ही बात तो तुम सही कह रहे हो जो है चिम्टा है वो गरसोई घर में पड़े रहने के लावा करे का क्या वो तो वहीं पड़ा रहेगा उसके पास तो कुछ काम ही नहीं हामित को कोई फड़कता हुआ जबाब ने सुज़ाँ तो हम इससमे धांदली शुरू कर दी और उसने गोलगोल वास्ते करनी शुरू कर दीशिंग मेरा चिंटा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा वकील सहब कुरसी पर बैठेगा, जो जा कर उन्हें जमीन पर पतक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा अब उसने बोला मेरा पावरचिफ खाने में नहीं पड़े रहेगा ये कहां गुसेगा, ये वकील सहब के पेट में गुसेगा और उनकी जित्ती वकालत है सब बाहर इकाल देगा अब वो लड़ने के मूड में आ चुका था तो उसने इस तरीके से बोला कानून को पेट में डालने वाली बाद च्छा गई जो बोला ना पेट में डाल देगा ऐसी च्छाई की तीनों शूर्मा मुँ ताकते हुए रह गए हामिद ने मैदान मार लिया उसका चिम्टा रुस्तमेहिंद अब उसके बाद किसी ने कोई तरक नहीं दिया सब हार मान चुके थे और हामिद का चिम्टा जो है वो रुस्तमेहिंद साबिब हो चुका था अब इनमें मोसेन, महमूद, नूरे, समी किसी को अपनी आपत्ती नहीं हो सकती और उने तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च किये पर कोई काम की चीज ना ले सके हामिद ने तीन पैसे में रंग में रंग जमा लिया, सच ही तो है खिलोने का क्या भरुसा तूट फूड जाए हामिद का चिम्टा तो बना रहेगा परसो अब सब पराज तो चुके थे, सब ने मान लिया था कि हम लोगों ने तीन तीन दो तीन तीन पैसे देकर जो ये खिलोने खरीदे हैं ये अभी गिर जाए तूट जाए बेकार हो जाएंगे मगर हामिद ने जो तीन पैसे में जो चिम्टा खरीदा है वो हमेशा बना रहेगा ये सभी बच्चे समझ चुके थे और मान चुके थे संदी की शर्ते तै होने लगी अब क्या है अब ये लड़ाई जगड़ा खतम हुआ कि अब जो है न हम लोग आपस में दोस्ती कर लेते हैं क्या हुआ मोसी ने कहा जरा अपना चिम्टा दो हम भी देखें तुम हमारा भिष्टी ले कर देखो अब संदी क्या हुआ कि भैत तुम हमारा खिलाना ले लो हम थोड़ी देर के लिए तुम्हारा चिम्टा ले लेते हैं क्योंकि चिम्टे से सभी मुहित हो चुके थे उसने इतनी हाम को इन शर्दों के मानने में कोई आपती नहीं थी चिम्ता बारी बारी से सब के हाथ में गया और उनके खिलोने बारी बारी से हामित के हाथ में आए कितने खुबसूरत खिलोने थे भाई हामित का मन तो पहले भी खिलोनों के लिए ललचा रहा था वो चाहता ही एक तार का थोड़ी दिन उनके खिलोनों से खेले और धीरे धीरे यही हुआ सब ने एक-एक करके हामित की हाथ में अपने खिलोने दिये और हामित का चिम्टा एक-एक करके सब के हाथ में गया और हामित बड़ा खुश था क्योंकि उसके हाथ में वो मिर्बसंत खिलोने आये थे हामित ने हारने वालों के आंसु पोचे मैं तुम्हें चड़ा रहा था सच ये चिम्टा भला इन खिलोनों की क्या बराबरी करेगा मालूम होता है अब बोले तो तब बोले अब हामित अंत में बोलता है कि मैं तुम सब को चुड़ा रहा था इन खिलोनों की बराबरी कहीं ये चिम्टा कर सकता है ये खिलोने कितने सुंदर हैं कितने प्यारे कितने सजीव लग रहे हैं जैसे लग रहा है ये सब अभी बोल देंगे तो हामित ने अंत में उन सभी को ये चीज पूली मौसित लेकिन इन खिलाउनों के लिए कोई हमें दुआ तो न देगा तो उसमें बोला कि ये जो चिम्टा तुम लाए अपनी दादी को दोगे तो दादी तुम्हें इत्ती दुआ देगी लेकिन हमाई इन खिलाउनों के लिए कोई हमें दुआ नहीं देगा महमूद दुआ को लिए फिरते हो उल्टे मारना पड़े अम्मा जरूर कहेंगी कि मेले से यही मिट्टी के खिलाउने मिले थे तो महसिन क्या बोलता है कि उल्टा दुआ की छोड़ो ऐसा नहों कि उल्टा मार पड़ जाए हम लोगों को कि भई यह मिट्टी के खिलाउने ही हमको इत्ते पैसे बरबाद करके लाने को मिले थे हामित को स्विकार करना पड़ा कि खिलाउनों को देखकर किसी की मा इत्ती खुश ना होगी जितनी दादी चिम्टे को देखकर होगी फिर अब तो चिम्टा रुस्तों में हिंद है और सभी खिलाउनों का बादशा है हामित भी मानता है कि सबके खिलोन देकर माएं इतनी खुश नहीं होंगी जितना चिम्टा देखके दादी खुश होंगी अब चिम्टा सब परच्छा चुका था रुस्तों में हिंद बन चुका था रास्ते में महमूद को भूग लगी उसके बाप ने केले खाने को दिये यह थे महमूद ने केवल हामित को साजी बनाया उसके अनमित्र मूत आकते रह गए यह उस चिम्टे का प्रसाद था अब राज्ते में महमूद को भूख लगी उसके पास केले थे उसने खाया सिर्फ हामित को दिया और किसी को नहीं दिया तो ये कमाल क्यों था ये कमाल था चिम्टे का क्योंकि चिम्टे से सभी मोहित हो गये थे तो हामित से सभी प्रसन थे इसलिए महमूद ने सिर्फ उसी को केले दिये और किसी को भी केले नहीं दिये 11 बजे सारे गाउं में हलचल मच गई 11 बजे सभी गाउं पहुँच गए मेले वाले आ गए मोसिन की छोटी बहन ने दौड कर भिष्टी उसके हाथ से छीन लिया मोसिन की जो बहन थी वो आई दौड कर अपने भाई की हाथ से भिष्टी को छीन लिया और मारे खुशी के जो उचली तो मिया भिष्टी नीचे आ रहे और परलोग सिधार रहे अब वो खीचा तानी में क्या हुआ खुशी में जैसी वो खीचा तानी हुई हाथ में मिष्टी गिरे और जमीन पर तूट गए परलोग सिधार गए मतलब वो तूट फूट के बेकार हो गए इस पर भाई बहन में मार पीट हुई दोनों खूब रहे उनकी अम्मा या शोर सुनकर बिगडी और दोनों के उपर से दो दो चाटे और लगाए मतलब भाई बहन भी आपस में लड़े और लड़ने के बाद में क्या हुआ कि बाद में अम्मा आई अम्मा ने भी मार खूब अच्छे से पिलाई मिया नूरे के वकील का अंत इससे जादा गौरव में हुआ इदर मौशिन का भिस्ती तो तूट गया अब जो है किसके नूरे के वकील की बारी आई वकील जमीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता था दिवार में दो खूटियां गाड़ी गई उस पर लकडी का एक पट्रा रखा गया पट्रे पर कागज का कालीन बिचाया गया वकील साहब राजा भोज की बाती सिंगासन पर विराजे नूरे ने उन्हें पंखा जलना शुरू किया मालूम नहीं पंखा की हवा से या पंखे की चोट से वकील साहब का चोला माटी में मिल गया फिर जो और शोर से मातम हुआ और वकील साहब की अस्तियां घूरे में डाल दी गई अब क्या हुआ वकील साहब जो लेकर आये नूरे पट्र दो कीले गाड़ी गई पट्रा ऐसे करके बठाला गया उसके ऊपर कागेज बिचाया गया कागेज के ऊपर वकिल सहब को बठाला गया नूरे ने पंखा जला पतानीashed पंखा की मार लगी या हवा से वकील सहाब नीचे और मिट्टी में मिलके चकना चूर वह गये इस तरीके गाओं का पहरा देने का चार्ज मिल गया अब क्या हूँ उसे पहरा देना था पूरे गाओं का लेकिन पुलिस का सिपाही पालकी पर चलेगा एक टोकरी आई उसमें कुछ लाल रंग के फटे पुराने चीथड़े बिछाए गया जिसमें सिपाही साहब आराम से लेटे नूर बरे उसको सर पे रखे उसके दोनों छोटे भाई सिपाही की तरह चोने वाले जाकते लोग पुकारते चलते रहे और उसके जो छोटे जो दोनों भाई थे वो उसके पीछे पीछे जल रहे थे कहतो रहते सोने वाले जाकते रहो अब छोटे थे तोतले मुह से बोल रहे थे तो क्या बोल ले तो चोने वाले जकते लो ऐसे करके बोल रहे थे महमूत को ठोकर लगी ठोकरी उसके हाँ से छूट कर गिर पड़ती और मिया सिपाही अपनी बंदूग लिए जमीन पर आ जाते और उसकी एक टांग में विकार आ जाता अब क्या हुआ ठोकर लगी ठोकरी नीचे सिपाही जी गिरे और उनकी एक टांग तूट गई महमूत को आज ग्यात हुआ कि वा अच्छा डॉक्टर है महमूत को क्यों ग्यात हुआ उसको ऐसा मरहम मिला जिससे वा टूटी टांग को आनन फानम में जोड सकता था उसने पेस एक गम लेकर आया उसकी टूटी टांग को जोड दिया टांग जोड दी जाती है लेकिन सिपाही क्यों जो ही खड़ा किया जाता है टांग जवाब दे जाती है शलक्रिया असफल हुई तब उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है अब कम से कम एक जगा आराम से बैट तो सकता है बैट टांग वो चिपका दो देता है लेकिन जैसे उसको खड़ा करता है वो टांग टूट गई और फिर से बैट जो टूटी भी टांग थी वो फिर से टूट जाती है और गिर जाता है फिर आबानत में क्या होता है उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है और आधा ही पोर्शन उसका रख दिया जाता है अब मैया हामित का हाल सुनिये आप क्या हो सभी बच्चों की तूड अब आई बाहर ही हामित की हामित ने क्या लिया था चिम्टा अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठाकर प्यार करने लेकी सैसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वह चौकी, अमीना कौन? उसकी दादी, जैसे हामित को आता सुना, दोड़के आई, उसे गोधी में उठा ली, और प्यार करने लेगी, लेकिन उसके हाथ में चिम्टा देखकर चौक गई, क्यों चौकी भाई? ये चिम्टा कहां था? मैंने मोल लिया है, कह कैसा बेसमझ लड़का है कि दुपहर हुआ कुछ खाया, ना पिया, लाया क्या ये चिम्टा, अब क्यों दिया था? बाई, सुभा से बच्चा निकला आया, खाया पिया नहीं है, कुछ खायेगा, न कुछ भी नहीं खरीदा, ना कुछ खाया, क्योंकि अमीना ने तीन पैस हामिद ने कहा, तुम्हारी उंगलियां तवे में जल जाती थी, इसलिए मैंने इसे ले लिया, तो हामिद ने क्या बोला, दादी आपकी उंगलियां तवे में जल जाती थी, रोटी सेखते समय, इसलिए मैं ये चिम्टा लेकर आया हूँ, बुढिया का क्रोध तुरंत इस बढ़ेते और मिठाईयां खाते देखकर इसका मन कितना लल्चाया होगा वहां भी इसे अपनी बुढ़िया दादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया तो उसने सोचा कि बताओं मेले में सब बच्चे कितना खा रहे होंगे पी रहे होंगे जूला जूल रहे हों रोने लगी दामन फेला कर हामित की दुआएं देती जाती और आसू की बड़ी बड़ी बूंदे किराती जाती और हाथ फेला के भगवान से जो है वो हामित के लिए अच्छी अच्छी दुआएं अच्छी चीज़ें मांग रही थी और खुब रोती जा रही थी तो यह इ बहुत ही अच्छी थी प्रेम चंदिजी की, हमने पढ़ि, समझी, जानी, देखी और बहुत कुछ इसे सीखने को वी मिला कि किस तरीके से जो है हम चीजों को देख और समझ सकते हैं, चीजों को अपनी जरूरतों के नहीं सभी के जरूरतों के साथ हमें देखना और सबजना चाहिए अब इसी के साथ एक छोटी सी और हमारे पास में क्या है एक activity type की है कोशिश करिएगा देखिए आप कर पाते हैं कि नहीं तो यहाँ पर एक ये छोटी सी छत्री यानि कि ये पैरसुट बनानी की हमारी कोशिश है क्या दिया है हमें सामान क्या लेना है एक रुमाल लेना है धागे के चार टुकडे और एक पत्थर एक हैंकी लेना है ठीक है एक बड़ा सा हैंकी लीजेगा धागे लीजेगा, चार, equal size के, थोड़े से मोटे, बहुत पतले नहीं लीजेगा, और equal size के चार धागे और एक छोटा सा पत्थर ले रहा है, वह छोटा भी नहीं, इतना बड़ा सा पत्थर लोगें, फिर किसको बनाने का तरीका क्या है, सामान लंबाई के धागे के चारो ट इसे बांदेंगे रुमाल के चारो कोनों को बीच तक मोड़ो उनको क्या करना बीच तक मोड़ के लिए के आना ऐसे करके ऐसे करके मोड़ के लिए के आना और चारो धागों से पत्थर भांदे से पहले एनिश्यत कर लो कि उनकी लंबाई एक समान है अब जब हम उनके नीचे पत्थर बांदेंगे न तो पहले चारो धागे बराबर कर लेने मतलब जब हम रुमाल लेंगे तो निमाल को हम क्या करेंगे ऐसे बांद के बराबर ले आएंगे और जब परहूं तो उसमें पत्थर को बांदेंगे अब इसे आकाश की ओर जोर से उचालो अब इसको करने के बाद ऐसे पकड़ना है और उसको जोर से आसमान की तरफ उचालना ठीक है? फिर क्या करना? और धीमे धीमे तैरते हुए नीचे आने लगेगा फिर वह क्या होगा? धीरे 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 वो नीचे आने लगेगा रुमाल की प्लास्टिक की शीट से हवाई छतरी बना कर देखो अगर रुमाल नहीं मिलता तो polytheon होती न, polytheon bags नलते market से उनसे भी आप बना सकते हो उनसे भी बना कर देखो, जानू, क्या यह पैराशूट चंद्रमा पर यहां जहां बिलकुल हवा नहीं होती काम करेगा, अगर रुमाल के बीच एक छोटा एक छेद हो तो क्या यह पैराशूट काम करेगा, अब अगर क्या होगा, जहां हवा नहीं हो, तो क्या यह पैराशू कर रहा है क्योंकि हवा उसमें जाकर फस्ट रही है इसलिए वो धीरे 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 नीचे आ रहा है लेकिन अगर हवा उसके आरपार हो जाएगी तो वह नहीं करेगा तो यह activity आप करके देखिएगा आपने बड़ों की help नी ले सकते हैं इसमें तो जरूर आप इससे कुछ प्रश्न हो रहा है क्या हो रहा है तो मैं किसी ना किसी बात पर रूटने के मौके तो मिलते ही होंगे यह हमारे पास पूछा अब इसी पर प्रश्न क्या है अकसर तुम किस तरह की बातों पर रूटती हो हम लोग अकसर रूट जाते हैं आप क्या हम भी रूट जाते हैं तो तो बड़े होके, तो बच्चे तो बच्चे भाई बड़े भी रूटते हैं, आप बोलेंगे तो पूड़े भी रूटते हैं, तो सब कोई रूटता है, तो अब उनको मनाना भी पड़ता है, तो ममा आपको जिसे आप रूटते हो, तो ममा आपको मनाती है न, तो आप किस-कि तब रूट जाते हैं मनपसंद टॉय नहीं दिलाएं कितना टॉय जादा तो नहीं दिलेना चाहिए हम लोगों को तो कब-कब रूटते हैं यह आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं तो यहाँ पर क्या है जब हमें कोई डाट देता है तो यह यह अगर हमारी मनपसंद वस्तू हमें नहीं देता तो हम रूट जाते हैं कि भी कर सकते हैं कोई हमें डाट दे तो हम गुस्सा हो जाते हैं ममा हमको डाट देगी तो हम गुस्सा हो जाएंगे अगर हमारी कोई मनपसंद चीज हमको नहीं दी जाती जैसे भी हमने बोला टॉई नहीं मिला अब हम आते हैं दूसरे पर क्या मा के अलावा घर में और कौन कौन है जो तुम्हें मानते हैं कौन कौन मना लेते हैं घर में मा के अलावा पिता जी दादा जी दादी जी और बड़े भाई हमें मना लेते हैं अर्था जब हम रूठ जाते हैं तो हमें मनाने कौन आता है हमें प्यार करने कौन आता है भई हम जब रूट जाते हैं तो घर के कोनी में चुपचा बैठ जाते हैं हम बात नहीं करेंगे किसी से तब हमें मनाने के लिए कौन कौन आता है तो आपको उनके नाम लिखने हैं फिर उसके बाद है प्रश्ण संख्या दो हम ऐसे कई त्योहार मनाते हैं जो बुरे पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं ऐसे त्योहार के बारे में उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करके कक्षा में सुनाओ अब आपको करना है बहुत सारी कहानिया है जो बुराई पर अच्छाई की जीत है जैसी कि हमारी रामाएड है हम रामाएड ले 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 तो वो भी बुराई पर अच्छाई की जीत है तो उसके बारे पता करिये और कक्षा में सुनाईए तो यहां क्या है जो बुरे पर जो भगवान श्री राम की रावड पर जीत का प्रतीक है अब देखे दा शेरा भी बुराई पर अच्छा ही की जीत है तो क्या है यहाँ पर हमें इसकी पूरी कहानी आपको पता कर रही है और कक्षा में बच्चों को सामने सबी कुछ सुनाई है अच्छे से अब है प्रश्ण संख्या तीन तुम्हें राम लीला की जरिये या फिर किसी कहानी के जरिये राम चंदर के बारे में जानना समझना होगा तुम्हें उनकी कौन सी बाते अच्छी लगी तो आपने राम जी के बारे में बहुत कुछ जाना समझा होगा तो आपको राम जी की आपको वो लिखना है कैसे लिखेंगे ये हम बताते हैं शी रामचंद्र एक आज्याकारी पुत्र तथा मर्यादा पुर्शोत्तम राजा थे वो हमें बहुत अच्छे लगए और उनके गुड़ हमें प्रभावित करते हैं यानि कि रामचंद्र जी जो है वो अपनी माता पिता की बाद बिल्कुल मानते थे मर्यादा पुर्शोत्तम रे मतलब हमेशा सही कारे करते थे सही बोलते थे तो इसलिए पसंद है और उनकी बहुत सारी अच्छाईया है तो उनके बारे में लिखी अब है प्रिश्न संख्या 4 क्या दिया है नीचे दिये गए भाव कविता की जिन पंक्तियों में आए हैं उन्हें छाटो और लिखो तो अब हमारे पास दिया हुआ है खिलोने वाला सारी नहीं बेचता ये एक सिंपल सेंटेस है अब आपको कविता पे जाना है कविता में ये भाव ये बात कहाँ पर कही गई है वो पंक्तियां वो यहाँ पर लिखनी है तो क्या थी वो पंक्तिया कभी खिलोने वाला भीमा क्या साडी लेकर आता है तो ये लाइन थी हमारी तो उसको हम यहाँ पर लिखेंगे नेक्स्ट है खिलोने वाला बच्चों को खिलोने लेने के लिए आवाजे लगा रहा है कैसे लगा रहा है जोर जोर वह रहा है पुकार अब ये पंक्ती कहां पर थी कहां पर था खिलोने वाला बच्चों को खिलोने लेने के लिए आवाजे लगा रहा है तो ये भाव किस पंक्ती से व्यक्त हो रहा है कविता में, कौन से पंक्ती थी, जोर जोर वा रहा पुकार, इस पंक्ती के जरिए ये जिस वो व्यक्त कर रहा है अब दूसरी कौन सा भाव हमें पता करना है मुझे कौन सा खिलाना लेना चाहिए उसमें मा की सरहा चाहिए मा ने चाराने लाकर दे दिये पैसे लाकर दे दिये थे अब क्या था पता करना था कि कौन सा खिलाना ले तो मा से वो बोलता है तो ये पंग्दिया कहां पर व्यक्त की गई क्या शब्दी इस्तेमाल की गई वो लिखने क्या था कौन खिलाओना लेता हूं मैं तुम भी मन में करो विचार मतलब मा तुम भी सोचो कि मैं कौन सा खिलाओना लू ये मन में विचार करो अब आगे क्या है जला जाऊंगा अगर बन जला जाऊंगा तो मां से नहीं मिल पाऊंगा फिर मां नहीं होगी तो कौन मुझे मनाएगा और कौन मुझे अपनी गोध में बैठाएगा ये पंक्ती कहां पर वेक्ट की गई है तो कौन मना लेगा कौन प्यार से बिठा गोध में ये पंक्ती हमें देखते करनी है अब आ रहा है प्रिश्ट संख्या 5 क्या दिया है मूमफली लेले मूमफली गरम करारी टाइम पास मूमफली तुमने फेरी वालों को ऐसी आवाजे लगाते हुए जरूर सुना होगा तुम्हारे गली महले में ऐसे कौन से आते हैं और वे किस ढंग से आवाजे लगाते हैं उनका अभी नहीं करके दिखाओ वे क्या बोलते हैं उनका भी एक संख्यार तयार करो तो देखे गली महले में बहुत सारे फेरी लगाने वालते हैं कबाडी वाले आते हैं सबजी वाले आते हैं कपड़े वाले आते हैं बहुत तरीके का आपके घर के आसपस जो भी आता है उनके नाम लिखिए और वो केस तरीके से आवाज लगाते हैं ये भी लिखिए तो क्या है गली महले में सबजी वाले कबाडी वाले आधी आते हैं वे निम लिख़त आवाजे लगाते हैं तो आप इसे तरीके से आपकी गली में जो जो आ रहा है आप उसकी भी ऐसी लिखेंगे सबसे पहला सबजी वाला कैसे लगाता है आलू लो बैगन लो घी आलो टमाटर लो ऐसे बोलता है फिर उसके बाद कबाड़ी वाला आता तो कैसे बोलता है कबाड़ी वाला कबाड़ी वाला ऐसे करके बोलता है फिर आता है कपड़े वाला कपड़े वाला कैसे बोलता है ले लो बड़िया बड़िया मिटे मिटे के ले ले लो ऐसे बोलता है ना तो आपकी गली में जो कोई भी आता है आप उसको वैसे ही लिखोगे जैसे वो बोलता है वैसे और क्लास में अपनी उसी की तरीके से अभिने भी करोगे मैं आप जब बोलेंगे तो सेम वैसे ही आपक करूगी और क्यों अब आपके सामने बोगत सारे खिलाने रखी हैं अब आप आप रेल गाडब syst Daskate धनुषबाण है बल्ला या कुछ और है तो इन टे सारे खिलोने पड़े हैं आप आपको इसमें से कुछ खिलोने लेने हैं और ये बताना है कि आप ये खिलोने क्यू ले रहे हों तो हम यहाँ पर कुछ खिलोने के नाम लेकर आएं मगर ध्यान रखना है कि आप उसको कौन सा चूज करोगे, तो क्या दिया है इसमें, मैं इन खिलोनों में से हवाई जहाज लेना पसंद करूँगी, क्योंकि मुझे नीले आसमान में हवाई जहाज उड़ता हुआ, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, तो अगर आपको कोई और खिलोना पसंद करना है, तो आप वो लि लिखना है, तो यहाँ पर कुछ नाम लाएं, और जो आप खिलते हैं, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे क्या है, हम अपने साथियों के साथ, क्रिकेट, फुटबॉल, कैरम, लूडो, चेस, आदी खेल, खेलते हैं, आप कुछ भी हो सकता है, आप लोग चुपन-च चुपाई भी खेलते हैं, बहुत सारे खेलते हैं, चोरपुरिस खेलते हैं, तो बहुत तरेके की गेम खेलते हैं, तो यहाँ पर आप जो भी खेल अपने दोस्तों के साथ खेलते हैं, उन्हें यहाँ पर लिखेंगे, अब हैं नेक्स कोशन, खिलोने वाला शब्द संग्य में वाला जोडने से नीचे लिखे वाक्यू में रेखांकित हुस्तों को ध्यान से देखो और संग्या क्रिया आदी पहचाँ। अब ध्यान दीजेगा ये खिलोने हैं ये हमारा संग्या शब्द है और इसी संग्या शब्द में हमने वाला जोड़ा हुआ है अब इसी चीज़ पर आपको क्या करना रेखांकित वाले पर हमें बताना है कि इसमें संग्या शब्द कौन सा है जैसे है पान वाले की दुकान आ हमारा क्या sentence है? मेरी दिल्ली वाली मौसी बस conductor है. Underline word है दिल्ली वाली. अब दिल्ली वाली में संग्या शब्द क्या है हमारा? दिल्ली. दिल्ली हमारा क्या है? संग्या शब्द है. Next question है. महमूत पांच बजे वाली बस से आएगा. अब इसमें जो है आपका इसमें क्या है? पांच बजे वाली. अब इसमें underline word में हमें पहला word है पांच. अब पांच क्या है? पांच हमें पता लगाना है की है क्या? तो यह क्या है? पांच बजे वाली यह हमारा विशेशन शब्द है. विशेशन कैसे है? क्योंकि ये किस के बारे में बता रहा है बस के बारे में बता रहा है और बस हमारी ये संग्या संग्या के बारे में जो शब्द विशेशताएं बताते हैं वो हमेशा विशेशन कहलाते हैं तो पांच बजे वाली किस की क्या है विशेशता है बस की विशेशता है इसलिए वो क्या कहलाएगा हमारा विशेशन, पांच हमारा विशेशन कहलाएगा अब next है, नंदु को बोलने वाली गुडिया चाहिए underline word है बोलने वाली अब पहला word वाली के साथ क्या लगा हुआ है? बोलना बोलना क्या होता है हमारा? यह हमारा action है यानि कि यह एक क्रिया संपन हो रही है तो बोलना हमारा क्या होगा? क्रिया होगा उसके बाद है दाड़ी वाला आदमी का है तो यहाँ पर क्या है? दाड़ी वाला के नीचे है दाड़ी क्या है? आपका संग्या दाड़ी शब्द क्या आती है? संग्या होती है नेक्स आते, इस समान को उपर वाले कमरे में रख दो, वाले के साथ क्या जड़ा हुआ है, उपर जड़ा हुआ है, अब उपर क्या होता है, उपर शब्द है क्रिया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्रिया अब है, मैं रात वाली गाड़ी से जम्मू जाऊंगी, वर्ड है रात, रात क्या होगी हमारी, संग्या होगी, क्योंकि प्रिपहर का समय का नाम है तो यह हमारा क्या होगा रात हमारी संग्या होगी अब next हमारा जो आ रहा है तुम्हारी राम लीला इसमें क्या दिया है क्या तुमने राम लीला देखी है राम लीला की किसी एक लगु कहानी को चुनकर कक्षा में अपनी राम लीला प्रस्तुत करो तो अब हमें क्या करना है जो रामलीला हमने देखी उसमें से एक छोटी कहानी लेनी है और उसे हमें कक्षा में आक्ट करना है हाँ हमने रामलीला देखिए सही बात है रामलीला देखिए तो आप लोगों ने जो भी रामलीला देखिए उसको आप देखिए ध्यान से और क्ला कविता में कथा यानि जो कविता थी कथा मतलब उसी में एक कहानी क्या दिया है इस कविता में तीन नाम हैं राम कोशल्या और ताड़का आए हैं तीन नाम दिये हैं ना मैं राम बनूंगा तुमको यहीं कोशल्या बनाऊंगा तलवार लूंगा बन जाकर ताड़का का वद क यह तीन नाम आए हैं बिल्कुल सही यह तीनों नाम किस प्रसिद कथा के पात्र हैं तो हम सभी को पता है कि राम का नाम आते ही कौन सी कथा आती है रामायर आती है तो यह कहां पर है यह तीनों नाम रामायर प्रसिद कथा के पात्र हैं राम जी की मा था थी कौशल्या और ता तुमको यहीं बनाऊंगा इस पंक्ती का कथा से क्या संबंद है यह जो पंक्ती है इसका कथा से क्या संबंद है देखिए राम जी की माता थी कोशल्या और राम जी जो है वो वन को चले गए थे तो उन्होंने बोला था मैं वन नहीं जाऊंगा मैं यहीं पे किसने वो पिता जी के आग्या मानने पर तो क्या हुआ था वो दूर चले गयते तो यहां क्या है बच्चा अपनी मा के राम चंत्र तो बनना चाहता है लेकिन वो अपनी मां से दूर नहीं जाना चाहता है नेक्स्ट है इस कथा की कुछ अंश संदर्भों की बात कविता में हुई है अपने आस पास पूछ कर इनका पता लगाओ क्या संदर्भ है तब सी यग्य करेंगे असरों को में मार भगाओंगा तुम कह दोगी वन जाने को हस्ते हस्ते जाओंगा तो ये जो चीज़े हैं आपको कथा जो हमने पता है रामायड की कथा आपने बड़ों से सुनिये क्या आपको पता भी होगी तो आपको वो संदर्भ ढूंड के यहां पर लिखने है क्या है श्री राम चंद जी ने रिशी मुनियों की तपस्या सफल करने के लिए राक्षसों का वद्ध किया था तो क्या हुआ था राम जी और लक्षमर जी को विश्वा मत्र जी जो है वो ले आए थे आयो ज्या सी ले आये थे ताड ला को सबसे पहले उन्होंने माँर है फिर उसके बाद उनके आश्रम में रिश्वा मित्र जी के आश्रम में आते हैं अब आश्रम में वो जो भी कोई यग्य करते राक्षस आके उसमें विग्ण डाल देते कहीं कुछ डाल देते कहीं कुछ डालते मतलब उनका यग्य पूर्ण नहीं हो पाता तो भई सभी रिशी मुनी बहुत परेशान थे तो फिर राम जी और लक्षमन जी ने उन सभी का वध कर दिया जितने भी राक्षस वो यग्य नहीं करने दे रहे थे रिशी मुनीों को सब को माल डाला तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया तपसी लोगों की help करी यग्य को पूर्ण करने में फिर दूसरा क्या था तुम कह दोगी वन जाने को हस्ते हस्ते जाऊंगा तो क्या था शीराम चंद्र अपने माता पिता की कहने पर खुशी खुशी चौदा वर्ष के लिए वन वास पर चले गए थे तो उनकी माता उनके पिता जी ने उनको बोला था कि तुम्हे 14 वर्षवन में बिताना पड़ेगा उन्हेंने कोई कोशन नहीं किया क्यों जाओं किसलिए जाओं वन में कितनी मुश्किल होगी ऐसा कुछ ने उन्होंने बोला जाना है तो वो सीधे चले गए थे बिना कुछ गए तो ममी पापा की बात बहुत अच्छे से मानते थे तो इसलिए ये संदर्भ यहाँ पर इसलिए दिया आगे कि बिना कुछ पूछे बिना कुछ कहे सीधे वो लोग जो है वन को चले गए थे कौन-कौन वन गया था, राम जी, सीता जी और लक्षमन जी, तीनों लोग वन्त को प्रस्थान कर गए थे, तो इस तरीके से हमने अपने ये जो चैप्टर नमबर थ्री था खिलाने वाले के प्रश्ण उत्रों को देखा, इसे बहुत सारे प्रश्ण थे जो आप से पूछे हमने यहाँ पर उत्तर उनके बताए हैं, लिकिन आप सभी के उत्तर, आप जैसे आप अपने फ्रेंड के साथ क्या खेलते हो, आपको कौन मनाता है, आप रूट जाते हो, तो आपको कौन मनाता है, तो आप सभी के उत्तर इसमें अलग-अलग होंगे, तो आप सभी अपने ह साहब से इनके उत्तर लिखेंगे किसे लिखने हैं यह तो हम आपको बताई चुके हैं अगर आप इस पार्ट की व्याख्या को देखना चाहते हैं या इससे पहले को सिलेक्ट करेंगे तो सिलेक्ट करते ही फिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट पढ़ाय जा रहे हैं वो आपके सामने होंगे तो हम आपको क्या बढ़ा रहे हैं हम बढ़ा रहे हैं हिंदी तो आप यहां हिंदी पर क्लिक करोगे जैसे यह आप क्लिक करेंगे हिंदी के रेम ज करिए और दूसरा उसके प्रेश्ण उतर किये हैं तो जो भी आप समझना चाहते हैं आप उस पे क्लिक करेंगे क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा वीडियो देखे अपने सब भी डाउट को क्लियर कीजिए लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेगा क्योंकि जब आप ये करोगे तभी तुम आपके लिए धेर सारे और भी वीडियो लेकर आते रहेंगे और हम लोग कहानी सुनते रहेंगे और खुब सारे मज़े भी करते रहेंगे तो keep watching and thank you for watching, bye bye